दोस्तों, आप सभी ने नॉमिनी के बारे में तो ज़रूर सुना होगा, लेकिन नॉमिनी के बारे में गलत धारणा आप लोगों के दिमाग में घुसी हुई है। उसी धारणा को आज इस वीडियो में मैं ख़त्म करने वाला हूं। दोस्तों, जब भी आप बैंक या डाकखाने में अकाउंट खोलते हैं या किसी म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करते हैं या कोई प्रॉपर्टी या शेयर खरीदते हैं या जीवन बीमा करवाते हैं या आप नौकरी ज्वाइन करते हैं कोई, तो आपको एक नॉमिनी अपॉइंट करना होता है। और आपको पता यह है कि नॉमिनी अगर हम अपॉइंट कर देंगे तो हमारी मृत्यु के पश्चात हमारी संपत्ति का मालिक नॉमिनी होगा, जबकि ऐसा नहीं है। आपके मृत्यु के पश्चात आपका संपत्ति का मालिक, मालिकाना हक आपके नॉमिनी के पास नहीं होगा। तो आखिर नॉमिनी होता कौन है, नॉमिनी का काम क्या है, तो आइए समझते हैं नॉमिनी से जुड़े कानूनी तथ्य के बारे में आज की इस वीडियो में। दोस्तों, हर कोई व्यक्ति अपने किसी भी उसमें नॉमिनी अपॉइंट कर देता है, चाहे जीवन बीमा करवाता है या किसी अन्य सेक्टर में, चूंकि उसे पता होता है कि मेरी मृत्यु के पश्चात नॉमिनी मेरी संपत्ति का वारिस होगा, जबकि ऐसा नहीं है। आपकी मृत्यु के पश्चात सिर्फ नॉमिनी ही आपके संपत्ति का वारिस नहीं होगा, अगर होगा भी तो किस स्थिति में होगा अभी आगे बताने वाला हूं। सबसे प्रमुख काम नॉमिनी का आप समझिए, सबसे नॉमिनी का सबसे प्रमुख काम है कि आपकी मृत्यु के पश्चात आपकी संपत्ति को आपके वारिसों में डिवाइड करे, आपके वारिसों में तक पहुंचाए, आपके वारिसों में बांटे, जो आपके कानूनी वारिस हैं उनको संपत्ति पहुंचाए बराबर बराबर। ये काम होता है नॉमिनी का। अब नॉमिनी का दूसरा काम जो है वो यह है कि नॉमिनी इसलिए अपॉइंट करवाया जाता है या इसलिए अपॉइंट किया जाता है ताकि प्रक्रिया आसान हो जाए। जैसे अगर किसी भी व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है तो उसके वारिस जो हैं वो जटिल प्रक्रिया में ना फंसने पाएँ, जटिल प्रक्रिया में वो ना फंस जाएं, उनको आसानी से पैसा मिल जाए, प्रक्रिया आसान हो जाए, इसके लिए नॉमिनी को अपॉइंट किया जाता है। वह नॉमिनी एक सिर्फ उस संपत्ति का केयर टेकर होता है कि अगर उस व्यक्ति की मृत्यु हो गई है तो नॉमिनी केयर टेकर है। अब नॉमिनी ढूंढेगा उस व्यक्ति के कानूनी वारिसों को और उनके कानूनी वारिसों को पाकर उनमें बराबर बराबर उस संपत्ति को डिवाइड कर देगा। यही होता है नॉमिनी का काम, जबकि नॉमिनी संपत्ति का वारिस नहीं होता है दोस्तों। अब बांटेगा कैसे नॉमिनी? अगर जैसे जो उसके कानूनी वारिस हैं, जिस व्यक्ति की मृत्यु हुई है, जिस व्यक्ति की संपत्ति है, अगर वह व्यक्ति वसीयत करके गया है कि फला फला आदमी को मेरी ये संपत्ति मिलनी चाहिए, तब तो वसीयत के हिसाब से नॉमिनी को वो संपत्ति बांटना होगा। और अगर वसीयत नहीं कर करके गया है तो उत्तराधिकार कानून के हिसाब से नॉमिनी उनके कानूनी वारिसों में उस संपत्ति को बांट देगा।
अब दूसरी बात आती है कि नामिनी, कई स्थिति में तो नॉमिनी को भी मिल जाता है, तो आप गलत बता रहे हैं कि नॉमिनी वारिस नहीं होता, नॉमिनी को मिल जाता है। जैसे जो कानूनी वारिस मैंने बताए, अगर इन्हीं में से किसी को नॉमिनी बनाकर बना दिया गया है उस संपत्ति का, जैसे अपने बेटे के ही बना दिया, अपनी पत्नी को ही बना दिया, तो उसकी मृत्यु के पश्चात वो तो कानूनी वारिस है ही है। ये अगर कोई बाहरी व्यक्ति नॉमिनी रहता है उसके ऊपर ये कानून लगता है कि वह कानूनी वारिसों में बांटेगा, लेकिन उसी में से आपके परिवार में से, आपके कानूनी वारिसों में से ही अगर कोई व्यक्ति उस नॉमिनी अपॉइंट है तो उसे पूरा धन नहीं मिलेगा, उसे सिर्फ इतना मिलेगा कि अगर वह वसीयत करके गया है, जिस व्यक्ति की मृत्यु हुई है, जिस व्यक्ति की संपत्ति है, अगर वह वसीयत करके गया है कि मेरी मृत्यु के पश्चात इन्हीं को सब मिल जाए, तब नॉमिनी को मिल सकता है। अगर नहीं करके गए हैं तो उत्तराधिकार कानून के हिसाब से जितने भी कानूनी वारिस होंगे, नॉमिनी भी उसी में अगर कानूनी वारिस होगा तो उसी का हिस्सा उसी में लग जाएगा दोस्तों, लेकिन नॉमिनी को पूरा का पूरा धन नहीं मिलने वाला है। अगर कोई बाहरी व्यक्ति है तो बिना वसीयत के उसे कुछ नहीं मिलने वाली है, और अगर आपके परिवार का व्यक्ति है तो उसका बराबर हिस्सा लगने वाला है। अब दोस्तों इंश्योरेंस एक्ट उनतालीस कहता है, जो जीवन बीमे के मामले हैं उसमें भी यही लागू होगा। जीवन बीमा का इंश्योरेंस एक्ट 39 कहता है कि अगर कोई सदस्य परिवार का नॉमिनी है तो उसे हमारी जो ये इंश्योरेंस का पैसा है वो दे दिया जाए, कानूनी वारिसों में बांटा ना जाए। अगर उनके कानूनी वारिस ही उनका कोई अगर नॉमिनी है तो उसे उस, उस व्यक्ति की मृत्यु के पश्चात उसे वारिस मान लिया जाए। और अगर कोई बाहरी व्यक्ति नॉमिनी है इंश्योरेंस में भी, जीवन बीमा में भी, तो उस व्यक्ति का को अधिकार ये दिया जाएगा कि वह व्यक्ति उनके जो कानूनी वारिस हैं, जिस व्यक्ति की संपत्ति थी, उनमें बराबर बराबर वितरित करे। यानी कि इंश्योरेंस में, जीवन बीमा में एक ये होगा कि अगर कोई आपके परिवार का सदस्य आपका कानूनी वारिस नॉमिनी है तो वह ले सकता है, हाँ भाई उत्तराधिकारी माना जा सकता है। लेकिन इसमें भी अगर कोई बाहरी व्यक्ति है तो वो उनके कानूनी वारिसों में इसको बांटेगा, स्वयं ही रख नहीं लेगा। ईपीएफ का मामला जो होता है, ईपीएफ के मामले में तो नॉमिनी के हो ये वारिस मान लिया जाता है, क्योंकि उसमें ये सब चीज़ें लागू नहीं होती, उसमें जो नॉमिनी है उसी को मान लिया जाएगा, उसी को दे दिया जाएगा। अब दोस्तों सुझाव ये है कि अगर आप अपनी संपत्ति में नॉमिनी डाल रहे हैं या अपनी संपत्ति को छोड़कर आपकी मृत्यु होने वाली है, तो मेरी सलाह ये रहेगी कि आप वसीयत बनाकर जाएं, एक बिल तैयार करके जाएं कि मेरी मृत्यु के पश्चात मेरी संपत्ति किन किन लोगों के पास होगी, किस प्रकार से होगी, किस हिस्सेदारी में होगी। दोस्तों इससे आप अपने जो कानूनी वारिस हैं उनको बहुत सारी झंझटों से बचा सकते हैं, बहुत ज़्यादा कोर्ट कचहरी से बचा सकते हैं और उन्हें आसानी से संपत्ति मिल सकती है। अब इसके बाद दूसरी बात आती है कि अगर कोई बाहरी व्यक्ति आ, आपकी संपत्ति पर, आपके पिताजी की संपत्ति पर या आपके परिवार के किसी भी व्यक्ति के संपत्ति पर वारिस बनकर नाजायज़ कब्जा कर लिया है, स्वयं के नाम करवा लिया है या स्वयं उस पैसे को ले लिया है, इस स्थिति में आपको छोड़ना नहीं है। अगर कोई बाहरी व्यक्ति नॉमिनी है, ईपीएफ के मामले को छोड़ दीजिए, तो अगर कोई बाहरी व्यक्ति नॉमिनी है तो उसका सिर्फ इतना काम है कि वह कानूनी वारिसों में उस धन को वितरित करे, स्वयं नहीं ले सकता है। अगर ले लिया है तो आप कोर्ट केस जरूर लड़िएगा, आपको सफलता 100% मिलने वाली है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि नॉमिनी के बारे में आप सभी को डिटेल्स में सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली प्रॉब्लम सॉल्विंग वीडियो में। तब तक आप सभी लोग अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखिए, कानून की जानकारी, अपने अधिकारों की जानकारी इस चैनल के माध्यम से लेते रहिए, मामलों से बच के रहिए। I love you all. जय हिंद, जय भारत।